आज इकतीस विधायक कांग्रेस के पास है।
हम्म।
जेजेपी ये कहती थी कि हम जननायक चौधरी देवीलाल के पोते हैं, उसका दूसरा रूप है, हम किसानों के साथी हैं। आज कहाँ है वो बताएँ।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हांसी की आवाज़, मैं राजीव बंसल। मीडिया के माध्यम से हम विभिन्न पर्सनैलिटीज़ को से आपका मुलाकात करवाते रहते हैं। सौभाग्यवंश आज हमारे बीच हैं इनेलो के हल्का प्रधान ग्रामीण हांसी के यशपाल बेरवाल जी, जो पहले भी हमारे चैनल पर आ चुके हैं और अपनी बेबाक बातचीत रख चुके हैं। आइए इनसे एक छोटी सी मुलाकात करवाते हैं और इनके जज्बात क्या हैं। बेरवाल साहब, सबसे पहले तो हांसी की आवाज़ पर आप दूसरी मर्तबा आए हैं, इसके लिए आपका हार्दिक वेलकम है, स्वागत है।
धन्यवाद सर।
सर, मैं सीधे सीधे प्रश्न पे आता हूँ। किसान आंदोलन को 87 डेज हो गए हैं।
जी।
इनेलो पार्टी बराबर किसानों के लिए संघर्ष करती आ रही है, तीनों कृषि कानूनों को लेकर, रद्द करवाने को लेकर।
जी।
आपके विधायक, आपके पार्टी के नेता अभय चौटाला जी ने ऐलनाबाद से इस्तीफा भी दे दिया है।
जी।
ये एक उनके लिए कुर्बानी कहेंगे, क्या कहेंगे?
बिल्कुल, ये आपने जो कहा कि ये कुर्बानी ही है और मेरे हिसाब से ऐसा वैसे तो हमारी पार्टी के लिए जो विधायक पद है वो कोई मायना नहीं रखता और ख़ासकर चौधरी अभय सिंह चौटाला जी के लिए, क्योंकि वो जननायक चौधरी देवीलाल जी के पोते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
चौधरी देवीलाल जी, जननायक चौधरी देवीलाल जी के पोते, जिन्होंने उप प्रधानमंत्री की कुर्सी प्रधानमंत्री की कुर्सी को ठोकर लगा दी थी, ठुकराया था।
ठुकरा है।
तो उनके लिए एक विधायक पद जो है वो कोई मायना नहीं रखता।
हम्म।
और आज भारत के अंदर बयालीस सौ सत्रह विधायक हैं, जिनमें से अकेले सिर्फ किसानों के साथ जो आज तन मन धन से आकर खड़े हुए हैं वो चौधरी अभय सिंह चौटाला जी आके खड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो राजनीति से हटके, क्योंकि खुद किसान है, उन्होंने किसानी खुद ने की है, किसान के पोता हैं, जो
जी। हम्म। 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 हम्म।
किसान मसीहा जननायक चौधरी देवीलाल जी के पोते हैं, तो उनके लिए ये कोई विधायक पद मायना नहीं रखता, इसलिए उन्होंने किसानों का साथ देने के लिए अपने पद से इस्तीफा दिया है और आज किसानों के साथ वो कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं।
हम्म। जी।
जब तक बिल वापस नहीं होगा, जब तक हमारे नेता भी पीछे नहीं हटेंगे, किसानों का साथ देंगे।
पार्टी का एजेंडा है आपके का, बिल्कुल।
एजेंडा तो है, लेकिन हम राजनीति से हटके इस चीज़ को वो मान रहे हैं कि हम पार्टी पॉलिटिक्स नहीं कर रहे इस चीज़ के अंदर। लोग कहते हैं कि हाँ वो हाँ जी हाँ वो जी हाँ हम तो साधारण है, ये राजनीति तो है ही नहीं।
हाँ, क्योंकि वो तो विधायक पद से तो इस्तीफा दे ही दिया, साधारण हो गए हैं वो।
अब हमारे लिए क्या राजनीति, क्या विधायक पद, हमारे लिए सिर्फ किसान का साथ देना है।
अंधे गूंगे बहरे बिल को वापस करवाना है, बीजेपी के घुटने टिकवाना है, क्योंकि किसान की कमर तोड़ने का काम बीजेपी के लोगों ने किया है, साथ इनका जेजेपी दे रही है। आपने देखा होगा कि आज हरियाणा के अंदर किसी भी गांव के अंदर बीजेपी जेजेपी का सुपड़ा साफ हो गया है। इन लोगों को इस बिल के साथ, ये जो बिल लेके आए हैं, इसी के अनुसार आज गांव के अंदर किसी में भी बीजेपी जेजेपी को घुसने नहीं दिया जाएगा।
अच्छा, मैं एक पूछ रहा हूँ कि इसी को लेकर चौबीस का चबूतरा है, पूरे देश की आन मान शान माना जाता है खाप पंचायतों के लिए, वहाँ पर उन्हें किसान रत्न की उपाधि दी गई है, कब दी गई ये?
ये अभी ए, कितना था अपना दस पंद्रह दिन पहले की बात है।
अभय चौटाला जी को।
जी, अभय चौटाला जी ने दी है, अभय चौटाला जी को बुलाया है। और जो महम चौबीस के जितने भी मतलब हमारे वो है खाप प्रधान हैं, सभी खापों ने बुला करके इसी के उन्होंने सभी मतलब एक दुनिया कहते हैं ना मतलब शीशा है पब्लिक, उन्होंने पहचान लिया है कि असली किसान साथी कौन है और किसानों का दुश्मन कौन है। आज इकतीस विधायक कांग्रेस के पास हैं। जेजेपी ये कहती थी कि हम जननायक चौधरी देवीलाल के पोते हैं, उसका दूसरा रूप है, हम किसानों के साथी हैं। आज कहाँ है वो बताएं।
जोगीराम सियाग भी यानी कि जेजेपी के इस्तीफा देने की बात करते थे।
ये सिर्फ और सिर्फ एक बवंडर रचने वाले लोग हैं, ये जादूगर जैसे लोग हैं, कभी कुछ कभी कुछ। ये जे जे इस क्या बोल जोगीराम सियाग ने कहा था अभी कुछ टाइम पहले कि मैं किसानों के साथ हूँ, बहुत लंबे लंबे हाथ दे रहा था, मैं किसान का बेटा हूँ। जब पत्रकार साथी ने उनसे पूछा कि आप इस्तीफा क्यों नहीं देते, तो उनका स्पष्ट जवाब आ गया पब्लिक के बीच में, हमें कहने की ज़रूरत नहीं है। उनकी औकात उन्होंने अपने सामने रख दी कि मेरे को किसानों ने नहीं रख बनाया, तो इसका मतलब क्या है?
अब हल्का प्रधान है आप, सोरखी के अंदर 22 तारीख को क्या करने जा रहे हैं?
देखिए, जो हमारा यहाँ इस किसान आंदोलन के अंदर सुर्खी, गड्डी, बाटल, खरकड़ा, कुंबा, थुराना, कुंगड़, भिवानी, मुंडाल, इन गांवों की इस साइड में एक अहम भूमिका रही है इस किसान आंदोलन में। हमने देखा भी है तो लोगों का मन था कि हमारे बीच हमारे नेता चौधरी अभय सिंह चौटाला जी आएँ, क्योंकि आज उन लोगों ने इस चीज़ को परख लिया है कि सिर्फ और सिर्फ किसान के साथ किसान का भला सिर्फ अभय सिंह चौटाला जी दे सकते हैं। तो उन लोगों का मन था, तो इसलिए हमने भी अपने नेताजी को बुलाया कि वो बीच में आएंगे, लोग जागरूक होगा और इस बिल को वापस करवाने में हमें और मजबूती मिलेगी।
प्रदेश में क्या पहले ही एक ऐसे विधायक है जिन्होंने इस्तीफा दिया है?
प्रदेश में ही नहीं सर, पूरे भारतवर्ष में।
अच्छा।
पूरे भारत के अंदर बयालीस सौ सत्रह विधायक हैं, किसी ने नहीं दिया इस्तीफा। सिर्फ चौधरी अभय सिंह चौटाला जी ने विधायक पद से इसलिए इस्तीफा दिया है कि ये बिल वापस और अपने किसान साथियों को इस चीज़ की मजबूती मिले।
बेरवाल साहब, आप कितने अस्वस्थ हैं कि भी ये रिपील हो जाएंगे, रद्द हो जाएंगे ये कृषि कानून?
देखिए, मैं
क्या सरकार बैकफुट पे आई है?
बैकफुट पे नहीं, घुटने रगड़ने लगी है।
हम्म।
जब तो इनकी मरोड़ नहीं कभी मिला, वो मोदी साहब कह रहे थे कि मेरे मन की बात मैं सोचता हूँ, मन की बात करता हूँ, उसके अंदर इतना घमंड है कि मोदी साहब के अंदर वो प्रधानमंत्री तो दूर, मैं तो ये कहूँगा कि उसके अंदर इंसानियत नाम की चीज़ नहीं है।
ये तो बहुत बड़ी बात करते हैं मोदी जी, तो ये भी कहते हैं कि मैं एक काल से पे दूर नहीं हूँ, एक काल कीजिए और मैं आ जाऊंगा। और, और कृषि मंत्री भी काफ़ी दस दौर की वार्ता हुई, आगे बढ़े हैं।
आप मेरे को एक चीज़ बताइए, आज एक बात बताइए, आप वहाँ कितने शहीद किसान हुए हैं?
हाँ। हम्म।
आप बताओ कितने हुए हैं, कितने दिन हो गए? क्या आज तक मोदी साहब ने एक फ़ोन या कहीं बैठ के ये चीज़ कही कि इतने गलत हुआ है, किसान शहीद हुए हैं? उनके मंत्री कहते हैं ये तो घर पे होते तो भी मरते। उसमें कृषि मंत्री को कहना चाहूँगा, पूछना चाहूँगा, आपने कभी किसानों के बीच जाके भी बैठ के देखा है?
हरियाणा के कृषि मंत्री हैं,
हाँ, कृषि दलाल जो है उसका खाप पंचायत ने मेरे हिसाब से, सर ये जो बीजेपी के है ना और जेजेपी के और साथ ये कांग्रेसी, कुछ नहीं है, ये सिर्फ कभी हाँ कभी ना।
नहीं उन्होंने तो माफ़ी भी मांग ली इसकी।
ये आप देख लो कितने ने बोल लिया कि हम किसाना के बेटे हैं, किसान के गैल हाँ, जब टाइम आओ तो बदल जे हैं।
आपके नेता तो एसवाईएल के लिए भी लड़ाई लड़ते रहे हैं।
जरूर लड़ते ही रहेंगे, जब तक पानी नहीं आएगा जब तक हम लड़ाई लड़ते रहेंगे, और जब तक ये किसान बिल वापस नहीं होगा तो हम किसानों के साथ रहेंगे जब तक।
हाँ। बेरवाल साहब, आप इतने घंटे काम करते हैं और चौबीसों घंटे इनेलो पार्टी के लिए, किसानों के लिए लड़ाई लड़ते हैं, कभी थकते नहीं है क्या?
बिल्कुल नहीं सर, मेरे साथ हरियाणा के शेर, जुबान के धनी, जल योद्धा, जो पूरे भारतवर्ष में आज शेर कहलाने वाले चौधरी अभय सिंह चौटाला जी है, उनका आशीर्वाद मेरे साथ है, उनका हाथ मेरे सिर पे है। ऐसे मैं ये घमंड मेरे को अपने आप पे है कि मैं एक अच्छे इंसान के साथ, जो जुबान का धनी पूरे भारत के अंदर सिर्फ अकेला नेता जुबान का धनी कहलाने वाला नेता है, मैं उसके साथ हूँ और उसका हाथ मेरे सिर पे, मैं थकावट नाम की चीज़ नहीं होगी मेरे।
हाँ, और जननायक चौधरी देवीलाल का आशीर्वाद यानी कि ऊपर बैठे आपको दे रहे हैं।
देखिए, वो तो उनका तो कहना ही क्या है, जो पौधा उन्होंने लगा के नर्सरी तैयार की थी, चीनी बेचने वालों को, दूध बेचने वालों को नेता बना दिया, ठीक है ना।
हम्म,
उस नेता का तो मतलब उस, हम तो एक उसके छोटी सी डाली है, नेता भी नहीं, हम तो उस पेड़ की छोटी सी डाली है, टहनी है जी।
हम्म।
और चौधरी अभय सिंह चौटाला जी ने अब उसको आगे बढ़ावा दिया है, पानी को देके, ये किसान के लिए समर्थन अपना वापस दे करके उसको और बढ़ावा दिया है, तो हम उसके साथ खड़े हैं।
ठीक है बेरवाल साहब, ये थे यशपाल बेरवाल जी जो हल्का प्रधान हैं हांसी के ग्रामीण के, और कह रहे हैं कि 22 तारीख को कार्यक्रम होगा सौरखी के अंदर। बेरवाल जी चौबीसों घंटे किसानों के लिए लड़ाई लड़ते रहते हैं अपने नेताजी के साथ। जिंदगी बेहतर जब होती है जब आप खुश होते हैं।
प्रोग्राम इतना बड़ा होगा कि लोगों की उल्टियाँ शुरू हो जाएगी, मतलब गिनती नहीं, उल्टियाँ शुरू हो जाएगी, अकेली गिनती गिनती नहीं।
चलो हम प्रोग्राम भी देखेंगे आपका कितना बड़ा होगा।
जी, आपको मैं स्वागत और आपका मैं न्योता भी दे रहा हूँ, आप मीडिया के सभी साथी पहुँचे इस चीज़ को बल्कि दिखाएं।
बिल्कुल मैं आपके पास चलो हम पहुँचेंगे पहुँचेंगे। कहते हैं कि ज़िंदगी बेहतर जब होती है जब आप खुश होते हैं, और ज़िंदगी बेहतरीन जब होती है जब दूसरे आपकी वजह से खुश होते हैं। ऐसे ही बेरवाल जी का व्यक्तित्व है, दूसरों को खुश रखना चाहते हैं, किसानों के लिए अपने नेता के साथ मिलकर लड़ाई लड़ते हैं। धन्यवाद बेरवाल साहब।
जी, welcome sir.
यशपाल बेरवाल जी इनेलो नेता और प्रधान हैं आप हलके के, हमारे चैनल पर आए, आपका हार्दिक हार्दिक फिर से मैं आभार व्यक्त करता हूं।
जी
इसी तरह आप किसानों के लिए जूझते रहें।
धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए व्यक्तित्व के साथ। मैं मेरे रिपोर्टर रवि सैनी के साथ। देखते रहिए हांसी की आवाज़।